श्रीक शत्रिय युवक संग के स्थापना वर्ष के 75 वर्ष पूर्ण होने के उपलक्ष में हीरक जयनती का महा आयोजन जैपुर में 22 दिसम्बर का होगा, इसी को लेकर चोहटन बार्मेर से संकल्प संदेश यात्रा विभिन जिला तहसील वगामे से होते हुए निकाली जा शुक्रवार दापहर बाप पहुंची इस यात्रा का कई जगह पुषपवर्षा के साथ स्वागत किया गया। मोहन पबलिक स्कूल के बालक बालिकाओं ने रत का पूजन कर पुष्प समर्पित किये। संकल्प यात्रा के मुख्या राइडर महेंद्र सिंग तारात्रा ने बताया कि जैपुर में भव्य मेला होने जा रहा है। इस महान कारेक्रम का हम सभी हिस्सा बने हमारे लिए सौ मोहन सिंग भाटी, भवानी सिंग पीलवा, लक्षमन सिंग गुरानाल, डॉक्टर, विक्रम सिंग, हरी सिंग डैलाना, भों सिंग भाटी, आशु सिंग टेक्रा, अर्जुन सिंग टेक्रा आधी रैली में शामिल हुए। बाप कसबास्थित मेगवालों के बास में समता सैनिक दल के तत्वावधान में 72 भारतिय समविधान दिवस समारो पूर्वक मनाया गया। कारेक्रम का शुभारम बाबा साहब की तस्वीर पर माल्यारपन करके किया गया। तहसील अध्यक्ष गनपद भारत ने कहा समविधान सभी नागरिकों में समानता, स्वतंत्रता, बंधुता, सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक न्याय देता है। अन्याय, अत्याचार के मामलों में संघर्ष करके न्याय प्राक्ति के लिए हम सब को ताकत और होसला देता है। भारत ने समविधान के अधिकारों की विस्त्रत जानकारी तथा समवैधनिका विचारधारा जीवन में आत्मसात करने का आहवान किया। इस दोरान केशराराम मेगवाल, अचलाराम मेगवाल, गिर्धारी राम, कमला भील भोजो की बाप चक नम एक पुर्खाराम पुनन, तिलोक चंद बारुपाल, मांगीलाल पनवार सहित बड़ी संख्या में लोग उपस्तित थे। वापकस बास्थित राज किये उच्च माध्यमिक विद्यालय में राष्ट्रिय सेवा योजना का प्रथम एक दिवसिय शिविर आयोजित हुआ। कार्यक्रम अधिकारी नवरंग विष्णोई ने बताया कि इस एक दिवसिय शिविर का उध़ाटन विद्यालय के प्रधानाचार्य रोहताश मीना ने किया। इस दोरान प्रधानाचार्य मीना ने राष्ट्रिय सेवा योजना के महत्व के बारे में बताया। राष्ट्रिय सेवा योजना के स्वयम सेवकों द्वारा विद्यालय परिसर में श्रमदान करते हुए सफाई की गई। विधी दिवस के उपलक्ष में निबंद प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। इस मौके पर व्याख्याता कनहयालाल पालिवाल, अशोक, कुमावत, सुखराम, राजाराम, विजेंद्र, मनीश्ट, कैलाश, भाकराम, वरिष्ठ, अध्यापक, तोलाराम, पालिवाल, ब्रह्मानन्द, आदी मौजुद थे।